नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं हूं आपके साथ अभय विशाल। देश के सभी राज्यों में राज्य के कानून व्यवस्था और सभी कार्यों को सही और सुचारू रूप से चलाने के लिए राज्यों के सभी जिलों में दो वरीय पदाधिकारी होते हैं। एक होते हैं जिला अधिकारी, जिन्हें हम DM कहते हैं, और दूसरे होते हैं पुलिस अधीक्षक, जिन्हें हम SP कहते हैं। जिला अधिकारी जिले के विकास और शासन से जुड़े कार्यों को सुनिश्चित करते हैं। पूरा जिला DM के नीचे ही काम करता है। तो वहीं पुलिस अधीक्षक जिले के कानून व्यवस्था और अपराध नियंत्रण को सुचारू रूप से चलाना सुनिश्चित करते हैं। जिला में पुलिस विभाग का सबसे बड़ा अधिकारी SP ही होता है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे इन्हीं दो अधिकारियों के बारे में। जिला अधिकारी IAS अधिकारी होता है, जबकि पुलिस अधीक्षक IPS अधिकारी होता है। इस वीडियो में हम आपको यह भी बताएंगे कि IAS और IPS में क्या अंतर होता है और इन दोनों अधिकारियों के काम करने का तरीका क्या होता है। साथ ही यह भी जानेंगे कि इनको वेतन कितना मिलता है। पूरे भारतवर्ष में यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन यानी कि संघ लोक सेवा आयोग की परीक्षा सबसे मुश्किल परीक्षाओं में से एक मानी जाती है। प्रत्येक वर्ष लाखों छात्र इस परीक्षा में बैठते हैं और IAS या IPS बनने का सपना देखते हैं। भारतीय प्रशासनिक सेवा में सबसे बड़ा पद कैबिनेट सचिव का होता है। IAS अफसर विभिन्न मंत्रालयों, विभागों या फिर जिले के मुखिया बनाए जाते हैं। यूपीएससी की परीक्षा में उम्मीदवारों को तीन प्रक्रियाओं से गुजरना होता है। सबसे पहली प्रक्रिया है प्री, उसके बाद की प्रक्रिया है मेंस और फिर तीसरी प्रक्रिया है इंटरव्यू। इन तीनों परीक्षाओं के बाद जो उम्मीदवार चुने जाते हैं वो देश के कोने कोने में विभिन्न प्रशासनिक पदों पर तैनात किए जाते हैं। आइए अब जानते हैं IAS और IPS अफसरों में क्या अंतर होता है। IAS अफसर का कोई यूनिफॉर्म नहीं होता है, जबकि IPS अफसर का खास यूनिफॉर्म होता है। ड्यूटी के दौरान IAS हमेशा फॉर्मल ड्रेस में रहते हैं, जबकि एक IPS duty के दौरान अपनी वर्दी में रहता है। एक IAS के साथ एक या दो अंगरक्षक होते हैं, जबकि एक IPS के साथ पूरी पुलिस फोर्स होती है। जब कोई IAS बनता है तो उसे एक मेडल दिया जाता है, जबकि कोई अगर IPS बनता है तो उसे स्वॉर्ड ऑफ ऑनर से सम्मानित किया जाता है। सरकार की नीतियों को लागू करवाने का काम एक IAS अधिकारी का होता है। वहीं इसके विपरीत एक IPS अधिकारी अपराध नियंत्रण और कानून व्यवस्था बनाए रखने का काम करता है। IAS और IPS के 3 महीने की ट्रेनिंग लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासनिक अकादमी में होता है। इसके बाद IPS प्रशिक्षुओं को सरदार वल्लभ भाई पटेल राष्ट्रीय पुलिस अकादमी हैदराबाद भेज दिया जाता है, जहां उन्हें पुलिस की ट्रेनिंग दी जाती है। एक तरह से देखा जाए तो IPS की ट्रेनिंग IAS की तुलना में ज्यादा मुश्किल होती है। अब हम बात करते हैं इनके वेतन के बारे में।
IAS अधिकारी का वेतन IPS अधिकारी से ज्यादा होता है। सातवें वेतन आयोग में एक IAS अधिकारी का वेतन लगभग 2.5 लाख रुपया प्रति माह होता है। इसके साथ ही इन्हें अन्य सुविधाएं भी मिलती है। वहीं IPS अधिकारी का वेतन 2,25,000 रुपए प्रति माह हो सकता है। सबसे खास बात यह है कि एक क्षेत्र में एक ही IAS अधिकारी होता है, जबकि एक क्षेत्र में एक से अधिक IPS अधिकारी तैनात हो सकते हैं। अब यह जानने का प्रयास करते हैं कि IAS और IPS में कौन बड़ा होता है। हालांकि IAS और IPS दोनों की अपनी खास गरिमा होती है, दोनों ही पद शक्तिशाली होते हैं, लेकिन कुछ कारणों से IAS को IPS से ज्यादा बड़ा माना गया है, क्योंकि IAS लगभग सभी विभागों का मुखिया होता है, जबकि IPS सिर्फ पुलिस विभाग का मुखिया होता है। तो हम उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो में हमने जो जानकारी उपलब्ध कराई है वो आपको समझ में आ गई होगी। हालांकि इस संबंध में अगर आपके मन में भी कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना सवाल भेज सकते हैं। तो अभी के लिए बस इतना ही। बिहार की हर छोटी बड़ी खबरों से रूबरू रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।